जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि नियरली एल्केमिस्ट एसोसिएशन के अंदर जाता है और उसने वहाँ अपनी नॉलेज के बेसिस पर सभी को इम्प्रेस कर दिया था। अब हमें फिर शेनफाई को दिखाते हैं, जिसके पास एक शियाओ यी नाम का एक बंदा आया होता है। शियाओ यी शियाओ जिंगर के चाचा हैं और ये बहुत बुरा है। असल में शेनफाई चाहता है कि शियाओ यी कुछ ऐसा करे कि शियाओ जिंगर नियली को छोड़कर मेरे पास आ जाए और शेनफाई उसे इसके लिए बहुत सारा तोहफा भी देता है। और अब इसे लालची शियाओ यी उसकी बात भी मान जाता है और अपनी भतीजी को फंसाने के लिए जाने लगता है। वहीं हम शियाओ जिंगर को देखते हैं जो रात के वक्त नहाने जा रही थी, लेकिन तभी वहाँ नियली आ जाता है। नियली उससे कहता है कि शेनफाई और उसके आदमी को मैंने तुम्हारा पीछा करते हुए देखा था और शायद वो तुम्हें हानि पहुंचाने की कोशिश करेगा, इसलिए तुम बच कर रहना। वो मान जाती है और नियली फिर उससे ये भी बताता है कि वो फिर आखिरी बार शियाओ यी के घर में था और इससे शियाओ जिंगर को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर वो इविल शेनफाई मेरे चाचा के घर पर क्या कर रहा है। अब वो फिर इस बारे में और भी बातें करता है, जिसके बाद नियली उसे कुछ स्पिरिट एलिक्सर्स दे देता है, जिससे शियाओ जिंगर की कल्टीवेशन स्पीड बढ़ सके और फिर उसके बाद वो उसे खास तरह का नेकलेस देता है और कहता है कि तुम हमेशा इसे अपने पास रखना। अब अगले दिन हम नियली के दोस्तों को देखते हैं जो भर भर के स्पिरिट एलिक्सर्स पी रहे थे और कल्टीवेट कर रहे थे और इस सबसे कुछ समय बाद उनकी रैंक बहुत बढ़ जाती है। अब डूजे और कल्टीवेट करता है और इससे उसकी रैंक अब सिल्वर पर पहुंच जाती है, जिसे देखकर सब बहुत खुश होते हैं। डूजे एक फोकस्ड और सीरियस बच्चा है, लेकिन वहीं लियो पाओ एक मजाकिया बच्चा है। अब डूजे अपनी ताकत को टेस्ट करने के लिए अपने सभी दोस्तों से प्रैक्टिस फाइट करता है और ऐसे फाइट में सिंगल हैंडेडली वो अपने सभी दोस्तों को हरा देता है, जिससे हमें डूजी की पावर्स और उसकी शक्तियों का पता चलता है। अब सब बहुत खुश होते हैं, लेकिन लियो पाओ अब ये कहता है कि वो शेन यू को अब मजा चखाएगा, क्योंकि शेन यू हमेशा सबकी टांग खींचता करता है। अब रात को जब शेन यू एक बच्चे को परेशान कर रहा होता है, तब लियो पाओ और डूजे वगैरह सब पीछे से आकर उस पर बोरी डाल देते हैं और उसको खूब पीटते हैं, जिससे सबको बहुत मजा आता है। वो उसे मारते मारते ये भी कह रहे थे कि हम डार्क गिल्ड के लोग हैं, ताकि शेन यू को कुछ शक ना हो। लेकिन अब अगले दिन जब वो सब लाइब्रेरी के अंदर नियली से मिलते हैं और उसे ये सब बातें बताते हैं, तो नियली को पता चल जाता है कि शेन यू इतना मूर्ख नहीं है जितना हम उसे समझते हैं, और वो वैसे भी डार्क गिल्ड के लोग शेन यू को नहीं पीटेंगे और उसको ये बात भी पता चल जाएगी कि उसको हम में से ही किसी ने पीटा है, क्योंकि डार्क गिल्ड तो सीक्रेट फैमिली का अलायंस है। अब फिर तभी शेन यू आता है जो नियली से चिल्लाते हुए बात करता है और पूछता है, कल रात तुम ही थे ना वो? जिस पर सब बच्चे हंसने लगते हैं और नियली भी कहता है कि उसने कल रात तुम्हें नहीं मारा और अब इस बात पर उनमें बहस होने लगती है। लेकिन तभी नियली नोटिस करता है कि स्कूल के डीन यहीं पर आ रहे हैं और इसलिए वो ऑस्कर लेवल की एक्टिंग करते हुए उसके पैरों में गिड़गिड़ाकर माफी मांगने लगते हैं और कहने लगते हैं मुझे मत मारो। सब शौक हो जाते हैं और तभी वहाँ डीन आकर जब ये देखते हैं कि शेन्यू बच्चों को फिर से तंग कर रहा है तो वो उसे बहुत ज्यादा डांटते हैं। वहाँ अब एल्केमिस्ट एसोसिएशन की डायरेक्टर यांग भी आती है। वो यहाँ पर नियली और यहाँ के डीन से मिलने आई होती है। शेन्यू को तो पनिशमेंट दे दी जाती है और वहीं डायरेक्टर यांग नियली से आकर मिलती है और उससे उसकी पिल के लिए जो उसने पर्पल हेज ग्रास से बनानी सीखी थी उसके लिए उसे धन्यवाद करती है और फिर जो उसका profit हुआ होता है उसमें से एक भाग वो नियली को भी देती है, जिससे नियली बहुत खुश होता है। अब फिर वहाँ डीन भी आता है और उसे जब ये पता चलता है कि नियली एल्केमिस्ट एसोसिएशन के अंदर एंट्रेंस एग्जाम देकर पास हो गया है तो वो बहुत शौक होता है और अपने स्टूडेंट की इस काबिलियत पर उसे शाबाशी भी देता है।
वहीं हम शियाओ जिंगर को देखते हैं जो कल्टीवेट कर रही थी और नियली के दिए हुए एलिक्सर्स की मदद से वो कल्टीवेट कर सिल्वर रैंक पर पहुंच गई थी, जिससे उसे बहुत खुशी होती है और वो नियली को याद करने लगती है। लेकिन तभी वहां उसके चाचा शियाओ ही आते हैं और उसे दुखी होते हुए कहते हैं कि सेक्रेड फैमिली के लोग मान ही नहीं रहे और वो तुम्हारी शादी करवा कर ही रहेंगे और मैं इसमें कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, जिस पर वो उससे इमोशनल होकर माफी मांगने भी लगते हैं। जिस पर शियाओ जिंगर दुखी होते हुए उनसे कहती है कि इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, इसलिए आप दुखी ना हुई। जिस पर अब चाचा और ज्यादा दुख प्रकट करता है और फिर अब चाचा उसे भतीजी का प्यार दिखाते हुए कुछ एलिक्सर्स गिफ्ट करता है और उसे पीने के लिए कहता है, जिस पर शियाओ जिंगर उसके दिए हुए एलिक्सर्स को पी लेती है और इसको पीने के बाद वो तुरंत बेहोश हो जाती है क्योंकि इसके अंदर उन्होंने बेहोशी की दवाई मिला दी थी। वहीं हम नियली को देखते हैं जिसके पास एक मधुमक्खी आती है और उसे देखकर नियली समझ जाता है कि शियाओ जिंगर किसी खतरे में है और वो तुरंत अपने दोस्तों के लिए एक लेटर छोड़कर वहां से निकल जाता है। वहीं हम अंकल शियाओ यी को देखते हैं जो एक जंगल के अंदर थे और उन्होंने शियाओ जिंगर को बांध रखा था। वो कहते हैं कि अब तुम शेन फाई की होकर ही रहोगी क्योंकि शेन फाई यहाँ अकेला आता ही होगा और आज रात को वो तुम्हारे साथ जंगल में अकेला होगा। जिस पर शियाओ जिंगर को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि उसने कभी सोचा भी नहीं था कि उसके साथ उसके चाचा ऐसा करेंगे। वो उनको ऐसा ना करने को कहती है, लेकिन ईविल चाचा उसकी बात नहीं सुनता और शेन फाई को लेने चला जाता है। उसके जाते ही वहाँ नीली आ जाता है और उसको फ्री करके दूर ले जाने लगता है। असल में नियली ने जो नेकलेस दिया था उसमें नियली ने एक लिक्विड डाला था और उसे एक मधुमक्खी से अटैच कर दिया था और इसी वजह से नियली शियाओ जिंगर की लोकेशन का पता लगा पाया। अब वहीं चाचा शेन फाई को लेकर वहां आ जाते हैं और जब शियाओ जिंगर उन्हें वहां नहीं दिखती तो चाचा बहुत डर जाते हैं क्योंकि उन्हें पता था कि शेन फाई कितने गुस्से वाला है और वो तुरंत अपने आदमियों से कहकर शियाओ जिंगर को ढूंढने लगते। चाचा ने शियाओ जिंगर को बेहोश करने के लिए एक जहर का यूज किया था और इस जहर से अब शियाओ जिंगर बीमार हो रही थी, जिस वजह से वो भाग भी नहीं पा रही थी। इसलिए अब नियली पहले उसको हील करने लगता है और उसके अंदर से जहर निकालने लगता है और ऐसा करते वक्त उनके बीच हमें एक अच्छी केमिस्ट्री दिखाई जाती है। और फिर कुछ समय बाद पूरा जहर निकल जाता है तो शियाओ जिंगर नॉर्मल हो जाती है और बहुत खुश होती है। लेकिन तभी वहाँ शियाओ यी आ पहुंचता है और अपने आदमियों से नियली पर अटैक करवाता है, लेकिन नियली उन सभी से फाइट करके उन्हें हराने लगता है। लेकिन अब शियाओ यी अपनी सोल पावर का यूज करते हैं और ऑब्वियसली इतनी हाई सोल पावर का सामना नियली नहीं कर पाता। लेकिन तभी वहाँ डूजे आ पहुंचता है। डूजे की रैंक सिल्वर पर पहुंच चुकी थी और अब वो उसे फाइट करता है जिसे वो चाचा को बुरी तरह से पीट कर रख देता है। लेकिन तभी अब वहाँ डार्क गिल्ड के आदमी आकर वहाँ स्मोक बॉम्ब छोड़कर शियाओ यी और उसके आदमियों की जान बचाकर उन्हें वहाँ से ले जाते हैं। अब हम शेन फाई को देखते हैं जो दूर से नियली को ये सब करता देख रहा होता है और उस पर गुस्सा कर रहा था। अब जब सब लोग वापस शहर के अंदर आते हैं तो वहाँ उन्हें ये जियून दिखती है और वो शियाओ जिंगर को सही सलामत देखकर बहुत खुश होती है। वहीं अब डायरेक्टर यांग भी आती है जो नियली को वापस लौटा देख खुश होती है क्योंकि सभी बच्चे कल शाम से गायब थे। अब नियली शियाओ जिंगर को डायरेक्टर यांग को सौंप देता है और जो भी अब बाकी जहर उसके शरीर में रह गया था उसका इलाज करने को कहता है, जिस पर डायरेक्टर यांग शियाओ जिंगर का इलाज करने के लिए उसे अपने साथ ले जाती है। वहीं अब हुएन भी भागकर नियली के पास आने लगती है और नियली उसे बचकर भागने लगता है। अब नियली और उसके सारे दोस्त फिर से लाइब्रेरी में आकर बातें करते हैं, जहाँ वो सिटी लॉर्ड के लिए एक लेटर लिखता है जिसके अंदर उसने सिटी लॉर्ड को सेक्रेड फैमिली और डार्क गिल्ड के बीच के रिश्तों के बारे में बताया होता है।
उसने उसमें ये भी लिखा होता है कि कैसे सेक्रेड फैमिली का एक रेस्टोरेंट जिसका नाम स्टार रेस्टोरेंट है, उसमें वो लोग कोलैबोरेट कर रहे होते हैं। अब नियरली को ये बात पता चल जाती है कि सिटी लॉर्ड उसके जैसे एक तेरह साल के बच्चे की बात नहीं मानेंगे, इसलिए वो अपना लेटर डायरेक्टर यांग के हाथ भिजवाने का डिसाइड करता है। अब डायरेक्टर यांग लेटर को लेकर सिटी लॉर्ड के मैनेजर के पास जाती है और उस लेटर को डिलीवर करने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन वो अपनी एक कंडीशन रखता है और कहता है कि वो इस लेटर को डिलीवर कर देगा, लेकिन नियरली को इसके बदले में उनकी एक मदद करनी होगी। उसे एक snow wind spiritual god pill को रिफाइन करनी होगी। एक एक बहुत खास पिल थी और उसे रिफाइन करना बहुत मुश्किल था, लेकिन सिटी लॉर्ड के मैनेजर को नियरली की नॉलेज और उसकी कैपेबिलिटी के बारे में पता लग गया था, इसलिए वो नियरली की इसमें हेल्प मांग रहा था। वहीं हम सेक्रेड फैमिली को देखते हैं जिसके अंदर शेन फाई और सेक्रेड फैमिली का मैनेजर जिसका नाम एल्डर मिंग है, वो नियरली और उसके दोस्तों को जान से मारने की प्लानिंग बनाते हैं। वहीं दूसरी तरफ अब डायरेक्टर यांग मान जाती है और नियरली को लेकर यहाँ आती है और वो सब मिलकर इस पिल को रिफाइन करने की बातें करने लगते हैं। इस पिल को रिफाइन करने के लिए हाई कल्टीवेशन लेवल चाहिए होती है, लेकिन नियरली की कल्टीवेशन लेवल हाई नहीं थी, जिस वजह से सब दुखी हो रहे होते हैं और तभी नियरली उन्हें दुखी ना होने के लिए कहता है और उन्हें इस मेडिसिन को रिफाइन करने का एक दूसरा तरीका बताता है और उन्हें खास बुक का नाम बताकर उस बुक को लाने को कहता है, जिस पर सब हैरानी में पड़ जाते हैं क्योंकि उन्होंने ऐसी किसी बुक का नाम कभी सुना ही नहीं था। लेकिन तभी डायरेक्टर यांग को एक बुक का ध्यान आता है जो प्रेसिडेंट अपनी टेबल की हाइट को मैनेज करने के लिए पत्थर की तरह ही उसे यूज करते हैं और वही बुक है जिसके बारे में नियरली ने अभी अभी कहा है। अब वो फिर सब पिल रिफाइन करने में लग जाते हैं और शहर के सबसे बड़े एल्केमिस्ट भी इस रिफाइनिंग में हेल्प कर रहे होते हैं, लेकिन लास्ट में पिल बनाने का बर्तन अनस्टेबल होने लगता है और वो फटने के कगार पर आ जाता है और सब चिंतित होने लगते हैं। लेकिन तभी नियरली आगे आता है और अपनी सोल पावर का यूज करते हुए पिल के एक्स्ट्रा टॉक्सिक एलिमेंट्स को हटाकर उसे कंट्रोल करने लगता है और इसमें कामयाब हो जाता है, जिसके बाद पिल बनकर रेडी हो जाती है और ये सब देखकर सब बहुत खुश होते हैं क्योंकि पिल की क्वालिटी पहले से भी ज्यादा पचास परसेंट बढ़ जाती है। अब नियरली की इस कामयाबी को देखकर डायरेक्टर यांग खुश होती है और भावनाओं में बहकर नियरली को किस कर देती है और इसके बाद वो पिल्स लेकर सिटी लॉर्ड के मैनेजर को दे आती है और वो ये पिल्स देकर बहुत चौंक जाते हैं क्योंकि ये पहले से बहुत अच्छी होती है। अब वो और भी बातें करने लगते हैं जिसमें हमें पता चलता है कि अभी लेजेंडरी रैंक ये मो जो ये जियून के दादा भी हैं वो भी सिटी के अंदर नहीं है। वो आईटी के लोगों को ताकतवर बनाने के लिए उनके लिए अलग-अलग खजाने ढूंढने के लिए खतरनाक जगहों पर गए हैं और वो अपनी जान को दांव पर लगाकर सिटी को बीस के हमलों से बचाने के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं। ये बातें उनको सीक्रेट रखनी है क्योंकि अगर ये मो के शहर में ना होने की खबर डार्क गिल्ड को पता चली तो डार्क गिल्ड शहर पर हमला कर देंगे। वहीं अब अगले दिन नियरली और स्कूल के सभी बच्चे स्कूल की तरफ से एक जंगल में लाए जाते हैं और उनका वहाँ एक कॉम्पिटिशन ऑर्गेनाइज होता है। वहाँ उनको हॉर्न शीप का शिकार करके उन हॉर्न को इकट्ठे करने होते हैं और जिसके सबसे ज्यादा हॉर्न शीप होंगे उसे विनर बनाया जाएगा। अब नियरली ये जियून को देखता है और उसकी बढ़ी हुई लेवल देखता है। उसे पता चल जाता है कि जो मेडिसिन उसने कल रिफाइन की थी उसका यूज करके ये जियून की एक लेवल बढ़ गई है, जिसे देखकर नियरली खुश होता है। लेकिन नियरली को ये जियून के इतना पास देखकर शियाओजिंगर जेलसी फील करती है। अब फिर सब अंदर चले जाते हैं और टीचर भी उनकी सुरक्षा के लिए ग्रुप्स बनाकर उनके पीछे पीछे है। लेकिन तभी वहाँ डार्क गिल्ड और सेक्रेड फैमिली के लोग आकर नियरली और उसके दोस्तों को पकड़ने का प्लान बनाते हैं और अब उनका पीछा करने लगते हैं।
इनमें शियाओ ये भी आता है जो उनका पीछा कर रहा था और ये बात नियली को पता चल जाती है, इसलिए वो इन सभी को फंसाने के लिए एक आइडिया सोचता है और वहाँ अब अलग अलग ट्रैप्स बिछा देता है। प्रिंसिपल को भी पता चल जाता है कि कुछ आदमी इसका पीछा कर रहे हैं, लेकिन नियली के ही दिमाग को देखना चाहते थे कि नियली इन सबसे कैसे बचता है, इसलिए वो पेड़ पर बैठकर उनको देखने लगते हैं। वो लोग उसका पीछा कर रहे थे। वो नियली के ट्रैप्स को देख लेते हैं और हंसने लगते हैं क्योंकि वो ट्रैप्स बहुत मामूली थे और वो उनसे बचने लगते हैं। लेकिन तभी वहाँ वो ट्रैप के अंदर एक हिडन ट्रैप नोटिस करते हैं और उस ट्रैप में फंसकर सभी के ऊपर शहद लग जाता है और अब शहद की खुशबू से वहाँ पर बहुत सारी मधुमक्खियां आ जाती है और वो सब इनको काटने लगती हैं। नियली और प्रिंसिपल वगैरह वहाँ से निकलने लगते हैं क्योंकि इन सबको पता है कि शहद से 10 किलोमीटर की सारी मधुमक्खियां आ जाएगी और इन मधुमक्खियों के काटने से कितना दर्द होता है, उतना दर्द ब्लैक गोल्ड लेवल वाले भी नहीं सह पाते हैं। इसमें डार्क गिल्ड के आदमी तो बच जाते हैं, लेकिन शियाओ यी और उसके आदमियों की हालत खराब हो जाती है। इस पॉइंट पर यह एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।
और फिर ये।